Very very welcome to all साथियों, Exam Fighter No 1 पर आप सभी का हार्दिक स्वागत है। JET Notification 2024 के बारे में बात करेंगे। जी हाँ, jharkhand Eligibility Test, झारखंड पात्रता परीक्षा, जो कि झारखंड में असिस्टेंट प्रोफेसर और पीएचडी के लिए मस्ट हो जाएगा। अगर आप असिस्टेंट प्रोफेसर बनना चाहते हैं झारखंड में या पीएचडी करना चाहते हैं तो आपके लिए जेट क्वालिफाई करना जरूरी हो जाएगा, मस्ट हो जाएगा। इसी के बारे में बात करेंगे। फॉर्म कब से, सिलेबस क्या है, एग्जाम पैटर्न क्या रहेगा, इसकी ये योग्यता क्या रखी गई है, क्वालिफाइंग मार्क्स क्या होने वाला है, कितने लोग पास करेंगे, नेगेटिव मार्किंग है क्या, है ना, मीडियम क्या रहेगा एग्जाम का, और कैटेगरी वाइज कटअप कितना रहेगा जितना हम स्कोर करें और सफल हो जाएं। इन सभी चीज़ों के बारे में बात करेंगे। तो चलिए, जो आपका झारखंड उच्च एवं तकनीकी शिक्षा विभाग है वहाँ से डाउनलोड की गई उनका ऑफिशियल नोटिफिकेशन में जो आपके लिए ज़रूरी चीज़ें हैं उन सभी के बारे में डिस्कस करेंगे। जितनी मैंने पॉइंट यहाँ पे बनाया है, जितने सारे पॉइंट्स हैं उन सभी पॉइंट्स को एक एक करके हम लोग डील करते हैं। तो सबसे पहले आपका पहला सवाल है फॉर्म। तो बताते चलें कि फॉर्म आपका मार्च में आएगा, मार्च यानी कल से मार्च स्टार्ट है, तो मार्च महीने में आपका फॉर्म आना तय है जेट के लिए। पहला आंसर हो गया। दूसरा एग्जामिनेशन क्या रहेगा आपका ना, दूसरा है आपका क्या, सिलेबस एंड एग्जाम पैटर्न। तो चलिए एग्जाम पैटर्न के बारे में बात कर लें। सिलेबस के बारे में ही पहले बता दें। सिलेबस फिलहाल तो अभी यहाँ पर इसने नहीं दिया है। तो सिलेबस जो होगा दोस्तों आपका, सिलेबस आपका यूजीसी नेट, सिलेबस आपका यूजीसी नेट का जो सिलेबस है सेम उसी सिलेबस को उठाया जाएगा जो नेट का सिलेबस है। आपका विषय का नेट का सिलेबस डाउनलोड करें। नेट का पेपर वन ही यहाँ पर भी पेपर वन होगा, ठीक है। नेट का जो पेपर वन है वही पेपर वन यहाँ है। जो नेट का पेपर टू है जो आपका सब्जेक्ट है वही सेम सिलेबस है, उसी को बेस बनाकर आपको तैयारी करनी है। आप तैयारी अभी से ही आरंभ कर दें, आपके लिए अच्छा रहेगा, क्योंकि समय कम मिलेगा। चुनावी साल है, हर काम स्पीड से कराया जाएगा और जल्द ही आपका एग्जाम ले लिया जाएगा। बिल्कुल यूजीसी नेट के पैटर्न को ध्यान में रखकर आप तैयारी करें। आपका एग्जाम जो होगा सीबीटी मोड में होगा, कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट होगा। कंप्यूटर यानी ऑनलाइन आपका एग्जाम देना है। एग्जाम कैसे देना, ऑनलाइन, ऑफलाइन, ओएमआर सीट वाला एग्जाम नहीं होगा, ऑनलाइन एग्जाम होगा। The test will be consist two paper, दो पेपर होंगे टेस्ट में। Both the paper will consist of objective, आपका एग्जाम ऑब्जेक्टिव होगा। मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन, उसमें मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन रहेंगे, एमसीक्यू रहेंगे। There will be no break between papers, आपका पेपर वन और पेपर टू के बीच जिस प्रकार नेट में कोई ब्रेक नहीं दिया जाता है, यहाँ पर भी कोई ब्रेक नहीं दिया जाएगा। जैसा मैंने पहले ही कहा कि जिस पर एकदम हूबहू नेट के पैटर्न को यहाँ पर लाया जा रहा है, तो आपका यहाँ पर भी ब्रेक नहीं रहेगा पेपर वन और पेपर टू में। चलिए आगे बढ़ते हैं।
आगे अब एग्जाम पैटर्न के बारे में बात कर लेते हैं, पूरा डिटेल्स में अच्छे से इसको समझ लें। एग्जाम पैटर्न में जैसा मैंने कहा दो पेपर्स होंगे, पेपर वन एंड पेपर टू। और पेपर वन आपका हंड्रेड मार्क्स का होगा, पेपर टू टू हंड्रेड मार्क्स का होगा, यानी आपका रिजल्ट में डिसाइडिंग फैक्टर रहेगा पेपर टू, है ना। सबसे ज़्यादा आपको इस पर कमांड बनाना है। नंबर ऑफ क्वेश्चन की बात करें, पेपर वन में आपके फिफ्टी क्वेश्चन रहेंगे, प्रत्येक प्रश्न आपके दो अंकों का होगा, मीन आपका वन हंड्रेड मार्क्स हो गए। इसी प्रकार यहाँ भी प्रत्येक क्वेश्चन आपके टू मार्क्स के रहेंगे, तो आपके फुल पूर्णांक कितने हो गए, टू हंड्रेड। टोटल आपका थ्री हंड्रेड का एग्जाम होगा, थ्री हंड्रेड का एग्जाम होगा आपका, थ्री हंड्रेड मार्क्स का। इसके बाद चलिए बात करते हैं जो पेपर वन है उसका सिलेबस क्या है। पेपर वन का जो सिलेबस है, आपके सिलेबस को देखेंगे तो जैसा मैंने पहले ही आपको कह दिया, यूजीसी नेट का पेपर वन को उठा लीजिए, बस वही तैयारी करनी है, एक्स्ट्रा कुछ नहीं करनी आपको। ठीक है, पेपर वन में क्या क्या रहेगा आपका, टीचिंग या रिसर्च एप्टीट्यूड, जो इसको कहते हैं आप टीचिंग या रिसर्च एप्टीट्यूड पहला। दूसरा रहेगा रीजनिंग, ये अभी आपका यूजीसी नेट में है, रीजनिंग भी है। तीसरा है आपका रीडिंग कंप्रिहेंशन, ये भी पेपर वन यूजीसी नेट के सिलेबस में है। डाइवर्जेंट थिंकिंग, ये भी पेपर वन यूजीसी नेट के सिलेबस है। और जनरल अवेयरनेस, ये भी पेपर वन यूजीसी नेट के सिलेबस में। यानी यूजीसी नेट का जो पेपर वन होता है ना, आप बिल्कुल उसको अभी से स्टार्ट करने पढ़ना, बिल्कुल उसी के अकॉर्डिंग आपके क्लासेस यहाँ पर चलेगी और पेपर वन को कंप्लीट कराया जाएगा। जल्द ही जेट की क्लासेस भी यहाँ पर आरंभ होने वाली है। जेट की क्लासेस जो होगी वो आपको यूजीसी नेट में भी मदद करेगी, है ना। अगर आप नेट भी क्वालिफाई करना चाहते हैं, इस क्लास को ज्वाइन करके आप नेट भी क्वालिफाई कर सकते हैं। जेट के साथ साथ आपका नेट का भी रिजल्ट बन जाएगा। This is based on the subject selected by the candidate. जो पेपर टू होगा, ये जिस विषय का आप चयन करते हैं, जो आपका पीजी का विषय है, उसी में आपका प्रश्न रहेगा, उसी से प्रश्न रहेगा। और यहाँ पर भी आपका वन हंड्रेड प्रश्न पूछा जाएगा, जिसमें टू हंड्रेड मार्क्स रहेगा। यहाँ पर देखिए थ्री आवर्स का आपको समय मिले जाए, मिल जाएगा दोनों मिला के, विदाउट एनी ब्रेक, बीच में ब्रेक नहीं मिलेगा। All the questions are compulsory, यहाँ सभी प्रश्न कंपलसरी है। जो पेपर वन और पेपर टू के बीच में ब्रेक नहीं मिलेगा, एक ही साथ आपको एग्जाम देकर सीधे तीन घंटे के बाद ही निकलना है। इसके बाद सिलेबस, आपको जैसे मैंने पहले कहा, आपको सिलेबस और सब्जेक्ट यहाँ साफ साफ कर दिया है। जैसे फोर्टी थ्री सब्जेक्ट्स में अभी जेट का आयोजन होना है, कितने फोर्टी थ्री में जेट का आयोजन होगा, तो बहुत सारे विषय ऐसे हैं जो इसमें शामिल नहीं है। स्टूडेंट कमेंट करते हैं कि सर ये विषय इसमें नहीं है, तो साथियों यहाँ पे साफ साफ लिख दिया गया है ना, आप अभी देखेंगे the list of subject for JET will be based on the list of subject for UGC NET CSIR UGC NET. जो यूजीसी नेट का कह सकते हैं कि लिस्ट है, उसी के अकॉर्डिंग यहाँ पर लिस्ट बनाया गया है। The list of JET, list of JET subject is एनेक्स एज अपेंडिक्स वन जो मैंने आपको दिखा दिया है पहले ही पिछले वीडियो में कौन कौन से सब्जेक्ट है जहाँ फोर्टी थ्री सब्जेक्ट मैंने दिया है। इसके बाद यहाँ कहा जा रहा है the list of subject shall be updated as per any revision in the list of UGC NET C S R UGC NET. अगर वहाँ पर कोई अपलोड अपडेट होता है तो यहाँ पर भी अपडेट किया जाएगा। The updated list shall be published in the website of JPSC. JPSC की वेबसाइट पर यहाँ पर पब्लिश हो जाएगा। यहाँ पर एक चीज़ मैं आपको बताते चलो, इन्होंने कहीं पर लिखा है, जैसे अभी यहाँ पे नहीं है, कहीं पे मैं आपको दिखाऊंगा अभी कि सीधे कह दिया है जो विषय आपके 43 में नहीं है उसके लिए आप नेट का एग्जाम दें जो कि रेगुलर बेसिस पे होती है। यहाँ पे 43 सब्जेक्ट्स का ही जेट कंडक्ट कराने का विचार है और जिस विषय का नहीं है उसके लिए आपको कहा जा रहा है यूजीसी नेट का एग्जाम है जो कि रेगुलर बेसिस पर साल में दो बार अभी हो रहा है। मीडियम ऑफ क्वेश्चन पेपर यहाँ दोनों में रहेगा। क्वेश्चन पेपर आपका किसमें रहेगा, इंग्लिश एंड हिंदी, इंग्लिश और हिंदी दोनों में रहेगा। अब आपका एक्सेप्ट क्या क्या लैंग्वेज पेपर, जो लैंग्वेज पेपर है जिस भाषा के, चाहे उर्दू है चाहे है ना संस्कृत है, तो उसका तो लैंग्वेज इंग्लिश या हिंदी में नहीं रहेगा, उसका तो जो लैंग्वेज है वही लैंग्वेज में रहेगा। अदरवाइज सभी सब्जेक्ट आपके इंग्लिश और हिंदी दोनों मीडियम में आपके प्रश्न रहेंगे। तो यहाँ पे जो मुख्य बात है उसको हम लोगों ने देखा। चलिए आगे बढ़ते हैं। मार्किंग स्कीम, जैसा पहले मैंने शॉर्ट में बता दिया है कि एवरी क्वेश्चन टू मार्क्स का होगा, यानी एक प्रश्न सही करते हैं तो आपको दो मार्क्स मिलेंगे। There is no negative marking. बहुत बच्चे कमेंट करते हैं नेगेटिव मार्किंग है क्या, नेगेटिव मार्किंग है क्या, तो साफ साफ देख लीजिए there is no negative marking for incorrect response. यहाँ पे सीधे यूजीसी नेट में भी आपका नेगेटिव मार्किंग नहीं है, तो यहाँ भी नेगेटिव मार्किंग नहीं है, क्योंकि मैंने कहा ना कि यूजीसी नेट के पूरे पैटर्न को उठा लिया गया है और यहाँ पर इसको बना दिया गया है। इसके अलावे जो क्राइटेरिया है आपका एलिजिबिलिटी का क्राइटेरिया क्या रखा गया है फॉर जेट, उसको आप समझ लें, आप योग्य हैं या नहीं आप देख लें। सबसे पहले तो आपका एक ही योग्यता है कि पीजी में आपके 55% मार्क्स होने चाहिए। दूसरा कहा गया है अगर आपके fifty percent, fifty five percent marks नहीं है और आप B C one, B C two या एस टी या एस सी और या ओ बी सी में बी सी वन या बी सी टू, या फिर आप दिव्यांग हैं B C one, B C two, या फिर एस टी हैं, एस सी हैं, या फिर पी डब्ल्यू डी कैटेगरी में आते हैं, तो आपको अगर पीजी में 50% मार्क्स हैं तो भी आप एलिजिबल हैं, तो भी आप एग्ज़ाम दे सकते हैं, जेट के एग्ज़ाम के लिए एलिजिबल आप हो जाएंगे। इसके अलावे यहाँ पे ये कहा गया है candidate who are pursuing their masters degree, यानी अगर आपके मास्टर्स डिग्री कंप्लीट नहीं हुई है, आपके लास्ट ईयर में है ना, लास्ट ईयर में अपेयरिंग है, तो भी आप, तो भी आप फॉर्म भर सकते हैं बाकायदा। बाद में जो क्राइटेरिया है 55% और 50% का, वो आपको फुलफिल करना होगा एग्जाम के बाद, आपका रिजल्ट उस प्रकार हो, नहीं तो फिर आपका कह सकते हैं नेट पास जेट पास करके भी आपको कोई फ़ायदा नहीं मिलेगा। वहाँ पर 55% और 50% वाला जो मैटर है वो आपको फुलफिल करना होगा। तो यहाँ पर जो मुख्य बात है इसको हम लोगों ने देखा। आगे साथियों और भी बहुत सारी बातें हैं। प्रोसीड्यूर And criteria for declaration of result, result कैसे बनेगा उसके बारे में यहाँ पे बताया गया है। जिस प्रकार यूजीसी नेट में सिक्स परसेंट का रिजल्ट दिया जाता है, सिक्स परसेंट जितने अपीयर हुए उसके सिक्स परसेंट, यहाँ भी सेम क्राइटेरिया वही फॉलो किया गया है। क्या लिखा है, the number of candidates to be qualified, total slots of eligibility for assistant professor and admission in PhD shall be equal to six percent of the candidate appear in the both the papers. यानी दोनों पेपर में अगर जितने लोग अपीयर हुए हैं, जो सिर्फ एक में नहीं, जिसमें दो, दोनों में अपीयर हुए हैं, उसका सिक्स परसेंट, उसका सिक्स परसेंट को ही कर सकते जेट का रिजल्ट बनाया जाएगा। उसी के लिए कटअप बनाया, सिक्स परसेंट लोगों का ही रिजल्ट बनेगा, जितने अपीयर हुए उसका सिक्स परसेंट, जो कि यूजीसी नेट में भी यही होता है, यूजीसी नेट में भी सिक्स परसेंट रिजल्ट दिया जाता है। In order to be considered for eligibility for assistant professor and admission in PhD, candidate must have appeared in both the papers and secured at least forty percent। यानी फोर्टी परसेंट आपको, जैसे सिक्स परसेंट जो रिजल्ट तो देगा, लेकिन यहाँ पे मिनिमम कहा गया आपको फोर्टी परसेंट एग्रीगेट मार्क्स लाना ही होगा। ठीक है, फोर्टी परसेंट आपको लाना होगा। फोर्टी परसेंट से अगर आपका कम रहेगा तो फिर आप क्वालिफाई ही नहीं किए, यानी क्वालिफाइंग मार्क्स कितना हो गया, फोर्टी परसेंट अनरिजर्व और ई डब्ल्यू एस के लिए। इसके अलावा थर्टी फाइव परसेंट कटअप रखा गया किसके लिए, अगर आप एस सी हैं, एस टी हैं, बी सी वन या बी सी टू या दिव्यांगजन हैं तो आपके लिए कटअप कितना है, थर्टी फाइव परसेंट। तो क्वालिफाइंग मार्क्स कितना हो गया, फोर्टी परसेंट और thirty five percent. Forty percent हो गया अनरिजर्व और ई डब्ल्यू एस के लिए और थर्टी फाइव परसेंट हो गया S C, S T, B C one, B C two और पी डब्ल्यू डी यानी दिव्यांगजनों के लिए। तो क्वालिफाइंग मार्क्स समझ लिए, किस प्रकार आपका रिजल्ट बनेगा ये भी आपने समझ लिया, सिक्स परसेंट लोगों का रिजल्ट बनेगा। इसके बाद जितनी भी सारे कह सकते इन इंपॉर्टेंट चीज़ें थी उनके बारे में हम लोग को डिस्कस कर लिया। फिर भी अगर आपको कोई क्वेरीज रह जाती है, लगता है कि नहीं ये आपको जानना चाहिए जेट के बारे में, तो आप हमें कमेंट जरूर करें, मैं आपको रिप्लाई देने का प्रयास करूंगा और रिप्लाई दूंगा। हर एक कमेंट का रिप्लाई देने का मैं प्रयास करता हूं। तो ये था साथियों जेट से रिलेटेड ए टू जेड हर एक इन्फॉर्मेशन। और एक कहा इन्फॉर्मेशन आप सभी के लिए, अगर आप जेट के क्लासेस करना चाहते हैं, जेट के सिलेबस के अकॉर्डिंग आप पढ़ना चाहते हैं, जेट में निश्चित सफलता पाना चाहते हैं, तो हमारे साथ जुड़कर बिल्कुल आप फ्री में विदाउट एनी कॉस्ट जेट की प्रिपरेशन कर सकते हैं। Next month March first week से एक से लेकर सात मार्च के बीच कभी भी किसी दिन आपको एक सूचना देकर क्लासेस स्टार्ट कर दी जाएगी और क्लास वन से ही आप हमारे साथ जुड़े रहें ताकि आपकी प्रिपरेशन शानदार हो, क्योंकि क्लास छूटेगा तो फिर आपको बाद में दिक्कत होगा, सारे क्लासेस लिंक है, है ना। तो बस आपके लिए क्लासेस स्टार्ट होने वाली है फ्री में, बिल्कुल मुफ्त। तो इसके लिए आपको करना है साथियों क्या, कोई फीस कोई पेमेंट नहीं लग रहा है, विदाउट एनी फी आप जीरो फी में प्रिपरेशन कर सकते हैं, बेस्ट प्रिपरेशन कर सकते हैं, जेट में सफल हो सकते हैं। इसके लिए एक ही काम करना, बस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करके ऑल बटन को क्लिक करके रख लेना दोस्तों अभी से ही, क्योंकि क्लासेस जब स्टार्ट होगी ताकि आप फर्स्ट डे से, फर्स्ट डे फर्स्ट क्लास से आप स्टार्ट कर सकें और लेसन वन से लेकर लास्ट लेसन तक आप कंटिन्यू बने रहें, तभी आपका रिजल्ट पक्का होगा, क्योंकि छोड़ छोड़ के पढ़ने से फिर आपकी तैयारी अधूरी रह जाएगी। तो आप क्लास फर्स्ट जो पहला क्लास होगा फर्स्ट डे से आप ज्वाइन करें। इसके लिए आपको अभी से चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करके और ऑल बटन को क्लिक करके रख, रख लेना चाहिए, ताकि आप फर्स्ट डे से क्लासेस ज्वाइन करके अपनी तैयारी को शानदार कर सकते हैं और जेट में सफल होकर असिस्टेंट प्रोफेसर बन सकते हैं। Thank you, thank you very very much for watching this video and connect with exam fighter number one.